गुड मॉर्निंग तो चलिए अपनी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं और आग, आगे प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न क्या है? पूरी व्याख्या है। जैसे Pitt's India Act Pitt's India Act कहाँ पारित हुआ था? तो ब्रिटिश संसद में। पिट्स इंडिया एक्ट पारित हुआ था ब्रिटिश संसद द्वारा। कब हुआ था? तो सत्रह सौ चौरासी में। हमारा जो संवैधानिक विकास है उसमें ऐसे एक्ट का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, इसलिए हम लोग इसको देखते हैं कि पिट्स इंडिया एक्ट कहाँ पारित हुआ था? तो ब्रिटिश संसद में पारित हुआ था। कब हुआ था? तो सत्रह सौ चौरासी में। आगे देखते हैं, अनुसूची 11 पंचायती राज संस्था से संबंधित है, जिसमें कितने विषय हैं? तो 29। अनुसूची 11 जो है वो पंचायती राज संस्था से संबंधित है और इसमें कितने विषय हैं? तो 29 विषय है इसमें शामिल। बिहार के अनेक भागों में गौरक्षणी सभाएं बन, बनी थी और बहुत भयानक हिंदू मुस्लिम दंगे भी हुए थे, खास करके बिहार और संयुक्त प्रांत में। कब हुआ था ये? तो 1893 में जो है गौरक्षणी सभाएं बनी थी बिहार में। बिहार के अनेक भाग में गौरक्षणी सभाएं कब बनी थी? तो 1893 में बनी थी। आगे देखते हैं कि पाँच रुपये से एक रुपया डेलीगेट शुल्क कर दिया गया था। कब कर दिया गया था? तो कांग्रेस की अखंडता में वृद्धि करने हेतु 1912 में बांकीपुर बिहार में। देखिए, ये कांग्रेस की अखंडता तो नहीं होगा, कांग्रेस की सदस्यता में वृद्धि करने हेतु, यहाँ पे वृद्धि लिख देता हूँ, ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। कांग्रेस की संख्या में वृद्धि, कांग्रेस की सदस्य संख्या में वृद्धि करने हेतु 1912 ईस्वी में बांकीपुर पटना में जो डेलीगेट शुल्क था वो पाँच रुपये से घटाकर एक रुपये कर दिया गया था। आगे देखते हैं हम लोग इसको। जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 सेंट्रल संसद में ये पेश हुआ, जिसमें बिहार को सीट मिली। तो कितनी सीट अलॉट की गई बिहार को? आठ। Government of India Act central संसद में रखा गया, जिसमें बिहार का सीट अलॉटेड था कितना? तो आठ। अभी बिहार को कितनी सीट अलॉटेड है संसद में, लोकसभा में और राज्यसभा में, ये बताना भी ज़रूरी है। जैसे कि लोकसभा में तो 40 सीट हैं और राज्यसभा में 16 सीट हैं। इसमें खास करके लोकसभा में ऐसी रिजर्व सीट कितनी है और अदर को क्या रिजर्वेशन का हिसाब किताब है, एसटी रिजर्व सीट कितनी है, ये बताना है। और ख़ास करके राज्यसभा में क्या रिजर्वेशन का प्रोसीजर होता है, अगर नहीं होता है तो क्यों नहीं होता है, ये सब भी आप अपना माइंड मेकअप अपना करके रखिए। अब देखते हैं कैबिनेट मिशन प्लान, ठीक है ना। कैबिनेट मिशन प्लान जो है उसमें जो स्टेट ग्रुपिंग की गई उसमें बिहार को किस ग्रुप में रखा गया था? तो ग्रुप ए में रखा गया था। कैबिनेट मिशन प्लान आया था जिसमें स्टेट की ग्रुपिंग की गई थी, जिसको जिसमें बिहार को ग्रुप ए में रखा गया था। कैबिनेट मिशन प्लान में स्टेट की ग्रुपिंग की गई थी और बिहार को ग्रुप ए में रखा गया था।
अब देखते हैं स्वराजवादी पार्टी की बात करते हैं तो कांग्रेस जो थी ना उन्नीस, उसने वहाँ से 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी। स्वराज पार्टी बनी क्यों थी और स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? चित्तरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, क्या ये उसके पार्ट थे, क्या था, इसके बारे में भी थोड़ा सा जो है ब्रीफ में जानना जरूरी है। तो ये सब जो एक एक टॉपिक है इसको भी मैं अलग से सेपरेट से लेता रहूँगा। जिसे सुदृढ़ केंद्र, ये सुदृढ़ केंद्र की जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ली गई है वो कहाँ से ली गई है? संघीय ढांचा में सुदृढ़ केंद्र होना चाहिए। ये संघीय ढांचा का मॉडल कहाँ से लिया गया है? तो कनाडा से लिया गया है। सुदृढ़ केंद्र होगा, ये संघीय ढांचा इस तरह का से बनाया गया है भारतीय संविधान में। तो ये कहाँ से लिया गया है ये मॉडल? तो ये मॉडल लिया गया है कनाडा से। कनाडा में भी काफ़ी सुदृढ़ होता है केंद्र। ये देखिए अनईमुदी पहाड़ी में है अन्नामलाई इलायची पालनी पहाड़ी। अनईमुडी का जो क्षेत्र है आप देख रहे हैं कि इसको मैंने पूरा बड़ा सा क्षेत्र है अनईमुडी का, और उस अनईमुडी में है अन्नामलाई इलायची और पालनी पहाड़ी। अब इसमें ये भी प्रश्न बनता है कि अनईमुडी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। आगे कभी ना कभी तो मैं बता ही दूंगा इसी क्लास में कंटिन्यूएशन में। अब देखिए वृहत हिमालय जो है, वृहत हिमालय है, बहुत बड़ा हिमालय रेंज है। इसके ईस्ट साइड में है नामचा बड़वा। कई बार ये पूछ सकता है कंफ्यूज करने के लिए कि हिमालय के ईस्ट साइड में क्या है या फुट हिल्स ऑफ हिमालयाज क्या है, यानी कि हिमालय का गिरिपाद प्रदेश कौन सा है। तो यहाँ देखिए वृहत हिमालय जो है इसके ईस्ट साइड में आएंगे तो आपको मिलेगा नामचा बड़वा। तो ये सब भी महत्वपूर्ण है, इस सबको भी मैंने गेस की श्रेणी में रखा है। देखिए चूना पत्थर बहुत मिलता है छत्तीसगढ़ में, जिससे वहाँ सीमेंट उद्योग बड़े पैमाने पर डेवलप हुआ है। चूना पत्थर सीमेंट उद्योग कहाँ? छत्तीसगढ़ में। चूना पत्थर बड़ी संख्या में मिलता है कहाँ पर? छत्तीसगढ़ में। और सीमेंट उद्योग सबसे ज़्यादा कहाँ है? तो जहाँ पे चूना पत्थर मिलता है, और वो कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। अब देखिए महावीर, महावीर ने प्राप्त किया आध्यात्मिक ज्ञान, कैवल्य ज्ञान कहाँ? तो जम्भी ग्राम में। जो महावीर थे उनको प्राप्त हुआ आध्यात्मिक ज्ञान या कैवल्य ज्ञान कहाँ? तो जम्भिक ग्राम में। अब बात करते हैं मिसिसिपी डेल्टा। तो मिसिसिपी डेल्टा जो है ना, अंगुलित या पंजक, बर्ड फुट डेल्टा इसको बोलते हैं। मिसिसिपी का डेल्टा को आप देखेंगे तो कैसा डेल्टा है? तो अंगुलित या पंजक डेल्टा है, यानी कि बर्ड फुट डेल्टा है वो मिसिसिपी का डेल्टा।
अब आगे देखते हैं बेंगुएला जलधारा। जलधारा बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने पहले भी बोला था। और आप जलधाराओं को देखिए तो दक्षिण अफ्रीका के पश्चिमी तट पर प्रवाहित होने वाली ठंडी जलधारा है बेंगुएला जलधारा। बेंगुएला जलधारा जो है वो दक्षिण अफ्रीका के पश्चिमी तट पर प्रवाहित होने वाली ठंडी जलधारा है बेंगुएला जलधारा। कई सारी जलधाराएं जो है समुद्र में रेगुलर प्रवाहित होती है, गर्म जलधारा, ठंडी जलधारा, और इनका जो मीटिंग स्पॉट भी होता है इनका। मुगल प्रशासन में मुख्य काजी क्या था? तो मुख्य न्यायाधीश था। मुगल प्रशासन में अलग अलग पोस्ट जानने जरूरी है। तो मुगल प्रशासन में मुख्य काजी क्या था? तो मुख्य न्यायाधीश था मुख्य काजी। आर्य समाज 1875 ईस्वी स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा बना था। आर्य समाज जो 1875 ईस्वी में बना, किसके द्वारा बना? तो स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि स्वामी दयानंद सरस्वती को क्या बोलते हैं? भारत का मार्टिन लूथर। 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ। ये डेट याद रखना बहुत जरूरी है, प्री और मेंस दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से ये महत्वपूर्ण बनता है कि 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ। कब हुआ? तो 8 अगस्त 1942 को। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत रत्न मिला उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत रत्न मिला कब? तो उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में। अब देखिए आगे देखते हैं कि कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ? तो पटना में। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो पटना में। जो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी है उसकी स्थापित किसने किया था, ये कमेंट बॉक्स में बताइए। द वर्ल्ड हेरिटेज डे कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 5 मई को। द वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाया जाता है 5 मई को। 1976 में कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी जगजीवन राम के द्वारा जो है वो जारी किया गया था। कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी 1976 में by Jagjivan Ram. Direct action plan Muslim League Bihar में पूर्ण हड़ताल 16 अगस्त 1947 को। डायरेक्ट एक्शन प्लान जो है वो मुस्लिम लीग से संबंधित है और उसमें बिहार में पूर्ण हड़ताल रखी गई थी 16 अगस्त 1946 को। देश के बंटवारे को लेकर के जिन्ना ने बहुत हार्ड स्टेप लिया था और उन्होंने सीधी कार्रवाई दिवस मनाया था। सीधी कार्रवाई दिवस, दिवस के तहत जो है 16 अगस्त 1946 को पूर्ण हड़ताल रखी गई थी। कहाँ? तो पटना में।
बिहार में पूर्ण हड़ताल रखी गई थी 16 अगस्त 1946 को पाकिस्तान के समर्थन में। सोडियम क्लोराइड प्लस अन्य पदार्थ को अगर हम लोग गर्म करते हैं तो क्या बनता है? तो प्रोडक्ट के रूप में अम्ल बनता है। सोडियम क्लोराइड NaCl plus अन्य पदार्थ को अगर हम बर्नर में गर्म करते हैं तो हमारा अम्ल बनता है। नमक का तेजाब आराम से बनाया जा सकता है घर में। पेपर गोल्ड को क्या बोलते हैं? S D R, special drawing rights. Paper gold क्या है? तो S D R. Vaccine for small pox कहाँ से मिलता है? स्मॉल पॉक्स के लिए वैक्सीन कहाँ से बनता है? तो ये बनता है भेड़ों से। वैक्सीन फॉर स्मॉल पॉक्स कहाँ से मिलता है? ये मिलता है भेड़ों से। घड़ी में समय मापा जाता है क्वार्ट्ज क्रिस्टल के द्वारा। घड़ी में समय मापा जाता है, कैसे मापा जाता है? तो क्वार्ट्ज क्रिस्टल के द्वारा समय मापा जाता है। 1904 में अभिनव भारत की स्थापना हुई थी, पूना में हुई थी, है ना। और कहाँ, किसके द्वारा? वी डी सावरकर के द्वारा। मित्र मेला ही अपग्रेड होकर अभिनव भारत बना था। तो इसमें कई डायमेंशंस बन जाते हैं। जैसे पहला कि स्थापना किसने की थी? तो वी डी सावरकर ने की थी। कहाँ की थी? तो पूना में की थी। कब की थी? तो 1904 में की थी। लॉर्ड कर्जन द्वारा 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन का निर्णय लिया गया। निर्णय कब लिया गया? 20 जुलाई 1905 को। 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता टाउन हॉल स्वदेशी आंदोलन का निर्णय लिया गया। इसमें लागू कब हुआ ये भी प्रश्न आता है, और हटाया कब गया, बंग भंग को निरस्त कब किया गया, ये भी प्रश्न आता है। देखिए, वैसे तो मेरा मानना है कि एक बार जो बंग भंग हो गया ना तो पूरा बंग भंग ही हो गया। इसके बाद तो समझिए जो इतने टुकड़े हो गए कि फिर बाकी तो इतिहास हो गया। तो 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन का निर्णय लिया गया। 7 अगस्त 1905 को कलकत्ता टाउन हॉल स्वदेशी आंदोलन का निर्णय लिया गया। बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना के लिए सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में पिट्स इंडिया एक्ट पारित हुआ। बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना के लिए सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में पिट्स इंडिया एक्ट पारित हुआ था। किसके लिए पारित हुआ था? तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के लिए। मुगल सम्राट शाह आलम टू 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को फरमान दिया कि 26 लाख रुपए में बिहार, बंगाल, उड़ीसा की दीवानी अस्थायी रूप से अंग्रेजों को दे दी जाएगी। मुगल सम्राट शाह आलम टू जो काफ़ी कमज़ोर हो गया था, उसने बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को फरमान दिया कि 26 लाख रुपए में बिहार, बंगाल, उड़ीसा की दीवानी अस्थायी रूप से अंग्रेजों को दे दी जाएगी। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है ना, भारतीय संविधान, ग्यारहवीं अनुसूची, पंचायती राज से संबंधित उनतीस विषयों का उल्लेख है इसमें। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन या भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज से संबंधित उनतीस विषयों का उल्लेख है।
देखिए, छियासीवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा मौलिक अधिकारों का एक नया अनुच्छेद 21 को जोड़ा गया, जिसके तहत निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार का प्रावधान किया गया। छियासीवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा मौलिक अधिकारों का एक नया अनुच्छेद 21 को जोड़ा गया, जिसके तहत निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार का प्रावधान किया गया। छियासीवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा मौलिक अधिकारों का एक नया अनुच्छेद 21 को जोड़ा गया, जिसके तहत निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार का प्रावधान किया गया। तो देखिए, अब डीपीएसपी में जो चीज़ थी वो कहाँ चली आई है? तो मौलिक अधिकारों में चली आई है। तो ठीक है, शिक्षा हमारा अब डीपीएसपी में नहीं रहा, क्या हो गया है? मौलिक अधिकार हो गया है। देखिए, अभी कुछ प्रश्नों के मुझे उत्तर बताइए कि बिहार के मुख्य सचिव कौन है, हाईकोर्ट के जज चीफ जस्टिस कौन है, और हाईकोर्ट में भी जजों की संख्या कितनी है और कितनी होनी चाहिए, और प्रधान न्यायाधीश जो है हाईकोर्ट में वो कौन है। तो ये सब मुझे आज कमेंट बॉक्स में बताइए। फिलहाल ये सब चीज़ गूगल पे आराम से मिल जाती है, लेकिन ये सब चीज़ हमारे दिमाग में होना चाहिए, ना कि गूगल में। महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन की वापसी से असंतुष्ट सी आर दास, मोतीलाल नेहरू आदि ने मार्च 1930 में स्वराज पार्टी का गठन किया। इसी वर्ष इलाहाबाद में इसका प्रथम अधिवेशन भी हुआ। देखिए, जो प्रश्न की जो प्रकृति है ना, वो खास टॉपिक से ही बार बार पूछा जा रहा है। तो मैंने जितने प्रश्न आ सकते हैं या आए हुए हैं उसी के अनुसार से इन सारे टॉपिक्स को उठाया है। यहाँ से आपको निश्चित रूप से प्रश्न देखने को मिलेंगे। महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन की वापसी से असंतुष्ट सी आर दास, मोतीलाल नेहरू आदि ने मार्च 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किया। इसी वर्ष इलाहाबाद में इसका प्रथम अधिवेशन भी हुआ। महावीर स्वामी ने 12 वर्ष की कठोर तपस्या के बाद जम्भिक ग्राम के निकट ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे कैवल्य की प्राप्ति की। महावीर स्वामी ने कितने वर्ष की तपस्या की? तो 12 वर्ष की तपस्या की। और जम्भिक ग्राम के निकट ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे कैवल्य की प्राप्ति की। वैदिक धर्म को पुनः शुद्ध रूप से स्थापित करने के उद्देश्य से स्वामी विरजानंद की प्रेरणा से उनके शिष्य स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना 1875 ईस्वी में बम्बई में की थी। प्रश्न ऐसे भी आ सकता है कि स्वामी दयानंद सरस्वती के गुरु कौन थे? तो थे, वो थे स्वामी विरजानंद। ये बहुत कम जगह पे मिलता है, ये आ, पता ही नहीं चलता है। अब देखिए, ये टॉपिक है स्वामी दयानंद सरस्वती। इस टॉपिक से उन्होंने क्वेश्चन भी पूछ लिया, लेकिन आप उसका जवाब भी नहीं दे पाए। आपने स्वामी दयानंद सरस्वती के बारे में सब कुछ पढ़ा, लेकिन अगर यहाँ अगर मिस कर दिया तो आपको एक प्रश्न छूटने का डर रहता है। खैर, मैं कोशिश करता हूँ कि सारे डायमेंशंस को पूरा करूँ। देखते हैं, वैदिक धर्म को पुनः शुद्ध रूप से स्थापित करने के उद्देश्य से स्वामी विरजानंद की प्रेरणा से उनके शिष्य स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना 1875 ईस्वी में बम्बई में की थी। आर्य समाज क्या चाहता था? आर्य समाज चाहता था कि हिंदू धर्म का शुद्धिकरण हो जाए। सोडियम क्लोराइड को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म करने से हाइड्रोजन क्लोराइड गैस बनती है, जिसका जलीय विलयन हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कहलाता है। सोडियम क्लोराइड क्या है? NaCl नमक होता है। को सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म करने से हाइड्रोजन क्लोराइड गैस बनती है, जिसका जलीय विलयन हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कहलाता है। अब देखते हैं imperial cadet corps. Imperial cadet corps के संस्थापक कौन थे? तो ये थे Lord Curzon. Imperial cadet corps के संस्थापक थे, संस्थापक ज़्यादा अच्छा रहेगा, स्थापक लिखा हुआ है, एक ही बात है। कौन थे? तो ये थे Lord Curzon. Imperial cadet corps के स्थापक कौन थे? Lord Curzon. Bengal विभाजन की घोषणा कब हुई थी? तो 19 जुलाई 1905 को। बंगाल विभाजन बहुत महत्वपूर्ण है, इसके सभी डायमेंशंस को याद रखना भी बहुत जरूरी है। भारतीय उच्चायुक्त के पद का सृजन भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत किया गया था। भारतीय उच्चायुक्त के पद का सृजन भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा किया गया। महात्मा गांधी कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता 1924 में किए थे। महात्मा गांधी कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता 1924 में किए थे। कहाँ किए थे वो, ये कमेंट बॉक्स में बताइए एक बार, है ना। ये किए थे बेलगांव में। तो बेलगांव कहाँ? कर्नाटक साइड में पड़ता है। और 1924 में किए थे कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी, एक ही बार किए थे सिंगल टाइम में। नाउ और नेवर पंपलेट जो है वो रहमत अली ने छापा था उसको। नाउ और नेवर, अभी नहीं तो कभी नहीं, पंपलेट किसने छापा था? ये छापा था रहमत अली ने। पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम पारित कब किया गया? तो वर्ष 1900 में। पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम पारित हुआ वर्ष 1900 में। राज्य विभाग की स्थापना, राज्य विभाग की जो स्थापना हुई उसकी अध्यक्षता किसने की? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। राज्य विभाग की स्थापना की अध्यक्षता किसने की? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने पत्रिका निकाली थी हुंकार, तो ये भी महत्वपूर्ण है। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने कितनी पत्रिका निकाली है ये भी महत्वपूर्ण है। तो पत्रिका निकाली थी उन्होंने, क्या नाम था उसका? तो उसका नाम था हुंकार। 1913 में पटना अनुशीलन समिति की एक शाखा स्थापित किए कौन? तो सचिंद्रनाथ सान्याल। 1913 ईस्वी में पटना अनुशीलन समिति की एक शाखा स्थापित किए थे सचिंद्रनाथ सान्याल।
उन्नीस सौ चौंतीस में बनी बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव थे जयप्रकाश नारायण और अध्यक्ष कौन थे? चलिए ये भी बताइए मुझे कमेंट में, मैं आगे बता ही दूंगा, लेकिन आप बताइए। उन्नीस सौ चौंतीस में बनी बिहार सोशलिस्ट पार्टी के सचिव कौन थे? तो जयप्रकाश नारायण थे। बिहार में वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में गठित प्रथम भारतीय मंत्रिमंडल का नेतृत्व किया था मोहम्मद यूनुस ने। पहली बार तो उन्होंने ही किया था क्योंकि बहु जो गवर्नर थे उन्होंने ये आश्वासन देने से इनकार कर दिया था कि वो हस्तक्षेप नहीं करेंगे, तो डॉक्टर श्री कृष्ण ने सरकार नहीं बनाई थी, तो मोहम्मद यूनुस जी को मौका मिल गया था। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने पाकिस्तान का जन्मदाता किसे माना है? ये माना है लॉर्ड मिंटो को। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने पाकिस्तान का जन्मदाता माना है लॉर्ड मिंटो को। अब देखिए ये भी आया है राष्ट्रीय जलमार्ग वन, ये कहाँ से कहाँ तक है? तो इलाहाबाद से हल्दी, इलाहाबाद से हल्दिया तक। अब राष्ट्रीय जलमार्ग टू कहाँ तक है, थ्री कहाँ पर है, ये भी मुझे बताने की कोशिश करिए। लेकिन चलिए बीच में तो आ गया ना, वो पटना बीच में आ गया, बिहार का बहुत सारा रेंज गंगा का एरिया आ गया, इसलिए राष्ट्रीय जलमार्ग वन जो है वो कहाँ से है? इलाहाबाद से हल्दिया तक। अब मिट्टी की बात करते हैं तो मुजफ्फरपुर, दरभंगा तथा चंपारण में नवीन जलोढ़क खादर मिट्टी मिलती है। ये कहाँ है? बारगढ़ क्षेत्र में है और बहुत उपजाऊ मिट्टी होती है ये। मुजफ्फरपुर, दरभंगा तथा चंपारण में नवीन जलोढ़क खादर मिट्टी मिलती है, बारगढ़ क्षेत्र है ये, और ये मिट्टी काफ़ी उपजाऊ होती है। त्रिवेणी नहर जो है, त्रिवेणी नहर कहाँ पर है? त्रिवेणी, त्रिवेणी नहर जो है वो गंडक नदी पर है। त्रिवेणी नहर जो है वो कहाँ है? तो ये है गंडक नदी पे। कैमूर पठार जो है ना वो क्या है? चूना पत्थर के लिए मशहूर है। कैमूर पठार जो है वो चूना पत्थर के लिए मशहूर है। ब्रोमीन क्या है? लाल द्रव है। ब्रोमीन क्या है? लाल द्रव है। बिल्डिंग में प्रयोग होने वाली गैसें ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन है। और इसका चलिए फॉर्मूला देखते हैं, two C two H two plus five O two four C O two plus two H two O plus ऊर्जा इसमें से निकलती है। Two C two H two plus five O two four C O two plus two H two O plus ऊर्जा इसमें से निकल जाती है। गैल्वेनाइज्ड लोहे के पाइप पर परत होती है जस्ते की। गैल्वेनाइज्ड लोहे के पाइप पर परत होती है, किसकी परत होती है? तो जस्ते की परत होती है। अब देखते हैं दृश्य स्पेक्ट्रम के तरंग दैर्ध्य की सीमा होती है, तो ये होती है उनचालीस सौ से छिहत्तर सौ एंगस्ट्रम। वैसे एग्जैक्ट तो नहीं, कई कई किताबों में थोड़ा डिफरेंस भी देखने को मिलेगा, लेकिन मोटे तौर पे मारे माने तो उनचालीस सौ से लेकर छिहत्तर सौ एंगस्ट्रम जो होती है दृश्य स्पेक्ट्रम के तरंग दैर्ध्य की सीमा होती है।
कपड़े साफ करने वाला डिटर्जेंट सल्फोनेट होता है। कपड़े साफ करने वाला डिटर्जेंट क्या होता है? तो ये होता है सल्फोनेट। कपड़े साफ करने वाला डिटर्जेंट होता है सल्फोनेट। नीला थोथा क्या है? तो कॉपर सल्फेट। नीला थोथा क्या है? तो कॉपर सल्फेट है। एक परमाणु के केंद्र का धनावेशित हिस्सा क्या होता है? तो ये होता है न्यूक्लियस। भाई प्रोटॉन धनावेशित नहीं होता है, पूरा का पूरा न्यूक्लियस को ही धनावेशित मानते हैं। एक परमाणु के केंद्र का धनावेशित हिस्सा क्या होता है? तो होता है न्यूक्लियस। मानव तंत्र में इंसुलिन मेटाबॉलिज्म नियंत्रित करता है तो वह है कार्बोहाइड्रेट। मानव तंत्र के में इंसुलिन चयापचय नियंत्रित करता है किसका? तो कार्बोहाइड्रेट का। इंसुलिन नहीं रहेगा तो कार्बोहाइड्रेट का पालन नहीं हो पाएगा, यानी चीनी यानी शर्करा का पाचन नहीं हो पाएगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या है? तो ये जिप्सम है। प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या है? ये जिप्सम है। एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध द्वारा जुड़े हों कहलाता है एल्कीन। एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध द्वारा जुड़े हों कहलाता है, ये कहलाता है एल्कीन। सिरका क्या है? सिरका है एसिटिक अम्ल। सिरका क्या है? तो यह है एसिटिक अम्ल। कार की बैटरी में प्रयोग होने वाला अम्ल क्या है? तो यह है सल्फ्यूरिक अम्ल। कार की बैटरी में प्रयोग होने वाला अम्ल है सल्फ्यूरिक अम्ल। हंड्रेड परसेंट नवीकरण ऊर्जा से चलने वाला शहर है, शहर है तो वह है दीव। दमन एंड दीव है ना, तो वो है अभी हंड्रेड परसेंट नवीकरण ऊर्जा से चलने वाला शहर कौन सा है? तो ये है दीव। भारत का पहला राष्ट्रव्यापी खाद्य पुरातत्व सम्मेलन आर्कियोब्रोमा की मेजबानी किसने की? तो मुंबई ने की। भारत का पहला राष्ट्रव्यापी खाद्य पुरातन सम्मेलन आर्कियोवा की किसने की? तो ये की मुंबई ने। अब देखिए ये तो बहुत पुराना है, हरिमा शक्ति भारत और मलेशिया के बीच होता है, ये 2018 का था, अभी ये बहुत प्रासंगिक नहीं रहेगा आगे। हंड्रेड परसेंट सौर संचालित स्वास्थ्य केंद्र वाला कौन सा जिला भारत का पहला जिला बना है? तो ये बना है सूरत। अब एक चीज़ देखिए कि सुरक्षित पेयजल है बीच में और चारों तरफ जो है ना आदिवासी गांव बसाए गए हैं, तो ये कहाँ बसाए गए? मध्य प्रदेश में। बीच में सुरक्षित पेयजल और आसपास पूरे आदिवासी गांव बसाए गए हैं, तो ये कहाँ हुआ है? मध्य प्रदेश में। चलिए अभी एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, छोटे से ब्रेक के बाद फिर हम लोग हाजिर होंगे।